हेलो दोस्तों, welcome back to your channel. मेरा नाम है Shubham और दोस्तों आज हम इस video में बात करेंगे यूडेमी के प्रीमियम कोर्सेज के बारे में, जिनको आप सभी बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने वाले हो। साथ ही में इन सभी कोर्सेज में आपको सर्टिफिकेट बिल्कुल फ्री में मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं इस video को, देखते हैं हमारे courses one by one. So दोस्तों ये आता है आज की हमारी video का कोर्स नंबर वन एंड इसका टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Python for bioinformatics self learning course. दोस्तों अगर आपको बायोइन्फॉर्मेटिक्स में इंटरेस्ट है, पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के थ्रू आप इस चीज़ों पर काम करना चाहते हैं तो बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हैं इस कोर्स में। अभी के हिसाब से बचा है दो दिन का टाइम। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर टू। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है data analytics real world projects in Python. So दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट है डेटा एनालिटिक्स वाली चीज़ों को करने में एंड आप रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स पर काम करना चाहते हो तो बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हो। और दोस्तों अगर आपको मेरी तरह यहाँ पर coupon code अप्लाई होता हुआ नहीं दिखता तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, because जो लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करे हैं वहां पर coupon code ऑलरेडी अप्लाइड है, बट आपको उन coupon code उस लिंक के साथ यूज करना पड़ेगा वीपीएन, जिसका नाम है पी साइफन। और अगर आपको समझना है कि किस तरह से वीपीएन को यूज करके यूडेमी के इन सभी कोर्सेज में आप बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा पाएंगे तो डिटेल्ड video का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। और लोकेशन आप यूनाइटेड किंगडम सेट कर लेना और इस चीज़ का ध्यान रखना कि आपका वीपीएन ऑन होने के बाद कोर्स का प्राइस दूसरी करेंसी में आ रहा है, जैसे यहाँ पर यूरो में दिखाई दे रहा है, तो इसको जरूर से वेरीफाई कर लेना। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर थ्री। टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है Udemy boot camp how to create a stunning course unofficial. So दोस्तों यूडेमी के कोर्स कैसे बनाए जाते हैं, कैसे आप इनके थ्रू अर्निंग कर सकते हो, ये सारी नॉलेज आप इस कोर्स में ले सकते हो बिल्कुल फ्री में। जरूर से एनरोल करवा लेना अगर इंटरेस्ट है तो। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर फोर। टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है 2021 ultimate guide to YouTube channel and YouTube master class. दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट है यूट्यूब वाली फील्ड में तो इसके रिगार्डिंग सारी नॉलेज आप यहां पर बिल्कुल फ्री में गेन कर पाएंगे। दो दिन का टाइम बचा है, एनरोल करवा सकते हो। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर फाइव। टाइटल आता है managing and working in virtual and hybrid team. So दोस्तों अगर आपको वर्चुअली काम करने के बारे में जानकारी गेन करनी है, किस तरह से वर्चुअली आप अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप पूरा प्रोसेस समझ पाएंगे बिल्कुल फ्री में। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर सिक्स। टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है how to create a professional presentation in PowerPoint. So दोस्तों पावर पॉइंट में किस तरह से बढ़िया प्रेजेंटेशन आप तैयार कर सकते हैं, इसके बारे में सारी नॉलेज यहाँ पर आप गेन करने वाले हो बिल्कुल फ्री में। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर सेवन। टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है sales funnel email marketing all in one tool system guide. तो दोस्तों अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग में इंटरेस्ट है ईमेल मार्केटिंग के बारे में आप जानकारी गेन करना चाहते हैं तो बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हैं। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर एट, टाइटल आता है हील फ्रॉम विद इन। सो दोस्तों अगर आपको हेल्थ एंड फिटनेस वाली फील्ड में इंटरेस्ट है, मेडिटेशन के बारे में जानकारी गेन करना चाहते हो तो काफ़ी अच्छा कोर्स आपके लिए ये रह सकता है, बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हो। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर नाइन, टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है Google forms, create a lead generation form and feedback form. तो दोस्तों अगर आपको गूगल फॉर्म्स कैसे क्रिएट करे जाते हैं इसके बारे में जानकारी गेन करनी है तो बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हो। दो दिन का टाइम बचा है। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर टेन, टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है फेसबुक डायनामिक एड्स। तो दोस्तों अगर आपको फेसबुक के बारे में एडवर्टाइजमेंट के बारे में जानकारी गेन करनी है तो बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हो। एक दिन का टाइम बचा एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर इलेवन, टाइटल आपको देखने को मिलता है मास्टरिंग द इंटरव्यू। सो दोस्तों अगर आपको इंटरव्यू स्किल्स के बारे में जानकारी गेन करनी है, कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में जानकारी गेन करनी है तो बिल्कुल फ्री में आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर ट्वेल्व, टाइटल आपको देखने को मिलता है क्रिप्टो करेंसी फॉर बिगिनर्स। तो दोस्तों अगर आप एक बिगिनर हैं, क्रिप्टो करेंसी के बारे में जानकारी गेन करना चाहते हो तो बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हो। मूव करेंगे अगले कोर्स की तरफ एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर थर्टीन, टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है मैनेजमेंट कंसल्टिंग स्किल्स मास्टरी। तो दोस्तों अगर आपको बिजनेस स्ट्रैटेजी के बारे में जानकारी गेन करनी है, मैनेजमेंट कंसल्टिंग के बारे में जानकारी गेन करनी है तो एनरोल करवा सकते हो बिल्कुल फ्री में। बारह घंटे का टाइम बचा है। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर फोर्टीन, टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है TIBCO Spotfire's development beginners advance course. तो दोस्तों अगर आपको टाइपको स्पॉट फायर के बारे में नॉलेज गेन करनी है, बिजनेस एनालिटिक्स एंड इंटेलिजेंस वाली फील्ड में आपका इंटरेस्ट है तो ये कोर्स आपके लिए बहुत अच्छा कोर्स रह सकता है। दो दिन का टाइम बचा है, एनरोल करवा सकते हो। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर है कोर्स नंबर फिफ्टीन, टाइटल यहाँ पर आ जाता है essential non technical skills for effective data scientist. तो दोस्तों अगर आपको डेटा साइंस वाले फील्ड में इंटरेस्ट है तो वहाँ पर क्या नॉन टेक्निकल स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है इसके बारे में नॉलेज आप यहाँ पर इस कोर्स में बिल्कुल फ्री में गेन कर पाएंगे। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर सिक्सटीन, टाइटल आता है Microsoft clarity for web analytics. तो दोस्तों अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट वेब एनालिटिक्स के बारे में जानकारी गेन करनी है तो बिल्कुल फ्री में इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। अभी के हिसाब से बचा है दो दिन का टाइम एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आता है कोर्स नंबर सेवनटीन, टाइटल आता है Google data studio complete beginners to advance tutorial. तो दोस्तों अगर आपको गूगल डेटा स्टूडियो के बारे में जानकारी गेन करनी है तो एनरोल करवा सकते हो बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से बचा है दो दिन का टाइम। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर एटीन, टाइटल आता है कैनवा वीडियो एडिटर। सो दोस्तों अगर आपको कैनवा के थ्रू वीडियो एडिटिंग वाला काम करना है, बहुत अच्छी एनिमेटेड वीडियोस क्रिएट करनी है तो ये सारी नॉलेज आप इस कोर्स में गेन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। दो दिन का टाइम बचा है, एनरोल करवा लेना। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर नाइनटीन, टाइटल आता है modern React developer master class for beginners. तो दोस्तों अगर आपको रिएक्ट सीखने में इंटरेस्ट है, वेब डेवलपमेंट में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स को एनरोल करवा सकते हो। काफी अच्छा कोर्स आप सभी के लिए रहने वाला है। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर ट्वेंटी, टाइटल आ जाता है the O S P top ten demystified. तो दोस्तों ओएसपी के बारे में अगर आपको जानकारी गेन करनी है, एथिकल हैकिंग में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। काफी बढ़िया कोर्स आपके लिए रहने वाला है। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर ट्वेंटी वन, टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है learn basic data science and Python library. So दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट है डेटा साइंस वाली फील्ड में और पाइथन के बारे में आप यहाँ जानकारी गेन करना चाहते हैं किस तरह से पाइथन लाइब्रेरीज यूज होती है डेटा साइंस में, तो ये नॉलेज आप यहाँ पे इस कोर्स में गेन कर सकते हो। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर 22। टाइटल आपको यहाँ देखने के लिए मिलता है स्टैटिक्स विद आर. सो दोस्तों अगर आपको स्टैटिक्स वाली चीज़ों पर काम करना है विद आर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा सकते हो। अभी के हिसाब से बचा एक दिन का टाइम एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं दोस्तों अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर 23। टाइटल आता है 2021 beginners guide to cyber security. So दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट है साइबर सिक्योरिटी वाली चीज़ों में तो आप इस कोर्स में बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा के इस नॉलेज को गेन कर पाएंगे। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आता है कोर्स नंबर 24। टाइटल आता है statistics with R advance level. So दोस्तों अगर आपको स्टैटिक्स पर काम करना है विद आर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो यहाँ पर आप एडवांस लेवल का कंटेंट देख सकते हो बिल्कुल फ्री में। और आज की video के लिए दोस्तों इतना ही। आई होप कि आपको video पसंद आई होगी एंड कोर्सेज आपके लिए बेनिफिशियल रहे होंगे। अगर video अच्छी लगती है तो जरूर से लाइक कर देना, चैनल को SUBSCRIBE करना एंड इस video को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। And thank you for watching this video. Have a nice day, keep rocking, bye bye. मिलते हैं अगली video में। Till then stay healthy, stay safe.